Hello everyone, तो जी कैसे हैं आप सभी लोग। I hope कि बढ़िया होंगे। आज के ब्लॉग की स्टार्टिंग करते हैं दिन के टाइम से। एंड यहाँ पे देखिए, मैं सबसे पहले मुझे आज जो Lunch में बनाना है मैं उसकी प्रिपरेशन कर रही हूँ। तो Lunch में आज हम बनाएंगे गहत की चड़कानी। तो गहत की कोई दाल बनाता है, कोई चुड़कानी बनाता है और कोई गहत को ना पीस के उसकी सब्जी बनाता है, और जो हमारे शरीर के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। स्पेशली ना कहते हैं कि गहत का पानी अगर नाइट को हम अगर भिगोएं और सुबह उस पानी को पिए तो हमें ना बहुत सारे जो स्टोन वाले जो रोग होते हैं ना वो सारे ख़त्म हो जाते हैं। और यहाँ पे देखिए गहत की चुड़कानी एक साइड में बनाऊंगी, दूसरे साइड में मैं फटाफट से चावल रख लूँगी। तो चावल को मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। Then उसके बाद फटाफट से ऑनियन को चॉप कर लेते हैं। तो अथर्व अभी स्कूल से आ चुका है, बट आदि अभी स्कूल से नहीं आया हुआ है, वो लगभग 2 बजे आता है। तो मैंने सोचा क्यों ना आज मैं दिन का जो वीडियो है वो आपके साथ शेयर करूँ, क्योंकि बच्चे जब स्कूल से आ जाते हैं ना उसके बाद थोड़ा सा रूम पे जो घर पे होती है थोड़ी सी चहल पहल होती है, वरना नॉर्मली रूम में बहुत ज़्यादा शांति हुई रहती है। एंड इस टाइम पे अथर्व भी गया हुआ था शावर लेने के लिए। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले मैंने गहत को अच्छे से भून लिया था। Then उसके बाद मैंने जो ऑनियन को चॉप कर रखा है ना उसको इसमें रखा हुआ था। और फिर मैंने यूज़ किया था आटा, 2 या 3 चम्मच मैंने इसमें आटा ऐड कर रखा था। बहुत लोग बेसन भी ऐड करते हैं अपने हिसाब से, जिसको आटा अच्छा लगता है वो आटा इसमें ऐड करता है और जिसको बेसन पसंद है वो बेसन ऐड करता है। Then add किया था अपने रेगुलर मसाले, और यहाँ पे देखिए सारे मसाले मैंने इसमें डाले और इनको भी अच्छे से भून लूँगी तब तक एक अच्छी सी खुशबू ना आ जाए तब तक। Then उसके बाद इसमें ऐड करूँगी पानी। तो केटल में मैंने पानी गर्म कर रखा था, वही पानी मैंने इसमें ऐड किया था। और हाँ, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये थी कि मैंने ना लहसुन और अदरक को हल्का सा इमाम दस्ते में पीस लिया था। Then उसके बाद इसको अच्छे से इसमें डाल दिया था, क्योंकि ना लहसुन की जो खुशबू होती है ना उससे और भी टेस्टी होता है। और साबुत अगर हम लहसुन डालें ना तो उससे खाना में एक अलग ही टेस्ट आता है। तो यहाँ पे आज मैं सोची थी कि क्यों ना आज इस तरीके से सैलड कटा जाए। तो यहाँ पे देखिए मैंने जो ऑनियन को है उसको छोटे छोटे पीस यहाँ पे बना लिए हैं। Then उसके बाद फटाफट से मैंने खीरा यहाँ पे कट कर लिया था और मुझे यहाँ पे टमाटो कट करना था। उसके बाद इसमें हल्का सा मैंने मिलाया था काला नमक। और यहाँ पे देखिए सैलड मेरा एकदम रेडी हो चुका था। और उसके बाद बच्चे भी आ चुके थे और हमने फटाफट से किया Lunch. Lunch करने के बाद बर्तन वॉश किए, फिर थोड़ी देर किया रेस्ट। तो अभी टाइम है दिन का। और यहाँ पे देखिए बहुत सारे जो कपड़े हैं वो जो धूप से उठाए हुए थे उनको अच्छे से फोल्ड करके अपनी अपनी जगह में रख लूँगी, फिर जाके घर के और सारे काम करूँगी। तो यही होता है कि सुबह से शाम हो जाती है, शाम से सुबह हो जाती है, पता नहीं चलता है टाइम का। और बहुत सारे काम होते हैं जो करने होते हैं।
तो एक हिसाब से देखा जाए तो एक हाउस मेकर है ना, जो हाउस वाइफ है, उनके बहुत काम होते हैं, बट ये है कि रेस्ट करने का टाइम नहीं मिलता, कभी कुछ कभी कुछ, एक काम छोड़ो तो दूसरा काम स्टार्ट हो जाता है। तो यहाँ पे देखिए जैसे मैंने सोचा कि अभी मैं फटाफट से किचन में जाती हूँ, तब तक मुझे याद आया कि मैंने दिन के कपड़े फोल्ड नहीं कर रखे, तो सारे कपड़ों को फोल्ड किया, उनको रखा, then उसके बाद जाके मैं अपने कामों में लग गई थी। तो दिन का टाइम है, बच्चे अभी सोए हुए हैं क्योंकि बच्चे लगभग 4:30 या 5:30 बजे के टाइम पे उठते हैं। स्कूल से आते आते अथर्व को 2 बज, आदि को 2 बज जाता है, then उसके बाद खाना खाने तक टाइम हो ही जाता है। तो बच्चे अभी सो रखे हैं।
तो जी शाम का टाइम है, शाम के अभी 6:30 बज गया है। लगभग सभी लोग जा चुके हैं घूमने के लिए, मुझे भी जाना है, बट मैंने सोचा क्यों ना आज छोटी सी एक गेट टुगेदर पार्टी करें। तो उसके लिए सिराज जी को मैंने भेजा हुआ है मार्केट, तो वो सब्जी लेने के लिए गए हुए हैं। और यहाँ पे मैं बना रही हूँ गुलाब जामुन। तो ये देखिए गुलाब जामुन के जो गोले हैं ना वो बना के मैंने रख लिए है। बाकी चाशनी इस वाले पतीले में बनी हुई है, तेल यहाँ पे गर्म हो रहा है। तो जैसे कि मैं नॉर्मल जो मस्टर्ड ऑयल है वो यूज़ करती हूँ, तो इस वजह से ना मैं इसको अच्छे से धुआं आने दे रही हूँ ताकि ये अच्छे से एकदम गर्म हो जाए। Then उसके बाद ही मैं इनको फ्राई करूँगी। और बच्चे भी नीचे हैं तो घर के काम बहुत सारे हैं और खाना भी पकाना है। आटा यहाँ पे लगा लिया। अच्छा लगता है ना कभी कभी गेट टुगेदर करना या छोटी मोटी पार्टी करना, क्योंकि अभी क्या है ना कि हम सब लोग जाने वाले हैं, लगभग लगभग सब लोग चले गए हैं, बस कुछ बहुत फैमिलीज बची है। तो ये है कि थोड़ा सा साथ में रहो, साथ में खा लो, थोड़ी सी बातें कर लो। और वैसे भी अब तो ना सेलिब्रेट करने के लिए कोई भी दिन स्पेशल मिल जाए, बस मन करता है कि वही दिन सेलिब्रेट करें, क्योंकि थोड़े दिनों में क्या होगा कि हम तो यहाँ से निकलेंगे बट सिरोला जी लोग भी यहाँ से निकल जाएंगे और हम लोगों को फिर थोड़ा अलग और थोड़ा अकेले रहना पड़ेगा। तो उस टाइम पे हमें ये जो पल है ना काफ़ी ज़्यादा याद आएंगे। तो इसलिए मैंने सोचा कि थोड़ा बहुत इस तरीके से ही आज गेट टुगेदर कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं फटाफट से गुलाब जामुन बना लेती हूँ, then उसके बाद जाऊँगी नीचे। तो आप लोग बने रहिए मेरे साथ।
जी बना लेते हैं यहाँ पे फटाफट से गुलाब जामुन। और स्पेशली ना जो हम घर पे जो गुलाब जामुन बनाते हैं ना वो काफ़ी टेस्टी होते हैं और बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं। तो मैं पैकेट लेके आई थी, उसका जो पाउडर होता है उसको फटाफट से मैंने दूध में गोंद लिया था और दूसरी साइड में मैंने चाशनी तैयार कर रखी थी। और फटाफट से अब देखिए इनको अच्छे से फ्राई कर लूँगी। जैसे कि कढ़ाई के बारे में हमेशा आपसे बोलती हूँ कि ये जो कढ़ाई है ना ये मेरी हमेशा फ्राई करने वाली कढ़ाई है, तो ये हमेशा ऐसे ही रहती है। तो सारे के सारे जितने भी गुलाब जामुन का मैंने जो गोले बनाए हुए थे उसको उस पहले साइड में रखूँगी। जब हल्के से वो ठंडे हो जाते हैं ना उसके बाद उसमें चाशनी में ऐड करना। अगर हम गरम गरम चाशनी में डालते हैं तो वो फूट जैसे जाते हैं, और जो घर का खाना है ना उसका तो स्वाद ही कुछ और होता है। तो यहाँ पे देखिए सारे के सारे जो गुलाब जामुन हैं वो मेरे यहाँ पे एकदम फ्राई हो चुके हैं। और अब मैं इसको मिलाती हूँ चाशनी में, आप देख सकते हैं एक एक करके, और थोड़ी देर ना इसको ढक के रख दूँगी और उसके बाद घर के और काम करूँगी। एंड आज का जो ब्लॉग है काफ़ी छोटा है और यहीं पे एंड भी करती हूँ। I hope कि आपको पसंद आया होगा और अगर पसंद आया है तो प्लीज़ मेरी वीडियोस को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Okay, bye bye.